बिहार में महागटबंदन की आउकात का पता इसी बात से चलता है कि लालू के बेटे के लिए भी अपनी सीट बचा पाना मुश्किल हो रहा है राजत सुप्रीमो लालू यादव के बड़े बेटे तेजप्रताप यादव ने अपनी पुरानी सीट को अलविदा कह दिया तेजप्रताप अब महुआ के बदले हसनपुर विधानसवा सीट से चुनाव लड़ रहे हैं तेज प्रताप की पुरानी सीट छोड़ने के पीछे के कारणों को जानने के लिए देखे एरपोर्ट इसलिए उन्होंने अपनी पुरानी महुआ विधानसबा सीट के बदले हसनपुर से चुनाव लड़ना सही समझा दरसल तेज प्रताप यादब ने 2015 के विधानसबा चुनाव में महागट बंदन के प्रतियाशी के तौर पर महुआ सीट से जीत दर्ज की थी लेकिन उस चुनाव में नितीश कुमार की जदेउ महागट बंदन का हिस्सा थी लेकिन अब समीकरण बदल गया है इस बार जदेउ और भाजपा एक साथ चुनाव लड़ रही है जिसमें जीतन राम मान जी और मुकेश सहनी की पार्टी भी शामिल है इस बदले समीकरण के कारण तेजप्रताब को हार का डर सताने लगा है इसके साथ साथ महुआ सीट पर तेजप्रताब की परिशानी एक और वजह है तेजप्रताब यादव की अपनी ससुराल के साथ परिशानी चल रही है तेजप्रताब यादव के ससुर चंद्रिका इसके साथ साथ उन्होंने तेजप्रताप यादव को हराने के लिए उनके खिलाफ चुनाफ प्रचार करने की खोशना भी कर दी थी। पर तेजप्रताप यादव को जीत के लिए काफी मेहनत करनी होगी। यादव वोट में सेंदमारी की संभावनाएं भी हैं। जिस दर्शे तेजप्रताप यादव ने महुआ सीट छोड़ी है उसे यहां भी दोहराया जा सकता है। चंद्रिका राय का परिवार और तेजप् लेकिन समीकरण बदलने के लिए उने कड़ी महनत करनी होगी। उनके छोटे भाई और महागट बंधन के सीएम प्रत्याशी तेजस्वी यादव भी उने हरानी की कोशिश में लगे हैं। जिस तरह पिछले लोकसभा चुनाव में तेजप्रताप यादव ने तेजस्वी क चुनोती दी थी उसे भूलना तेजस्वी के लिए आसान नहीं है अब तेज प्रताप यादब को लालू के बेटे होने का करिश्मा दिखाना पड़ेगा तब ही उनकी जीत हो सकती है इसी तरह की खबरे में आपके लिए लाती रहूंगे तब तक के लिए बन रहेगे हमारे स पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुनने के लिए शुक्रिया